जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, स्टडी फॉर civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप स्टडी फॉर civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
समिट्स में देखेंगे पहला ट्राई सर्विसेज कॉन्फ्रेंस हुआ था परिवर्तन चिंतन, ये हुआ था न्यू दिल्ली में, परिवर्तन चिंतन। सेवेंथ इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस इसका आयोजन हुआ था पर्थ ऑस्ट्रेलिया में, towards a stable and sustainable Indian Ocean ये थीम थी। First global cervical cancer elimination forum conference ये कार्टाजेना में हुआ था कोलंबिया में। इसमें जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे कि Bill and Melinda Gates Foundation, World Bank जो है, यूनिसेफ ने सब मिलाकर कहा कि सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ लड़ाई में ये तीनों इंस्टीट्यूट्स करीब 600 मिलियन अमेरिकी डॉलर खर्चा करेंगे। इसमें ये कहा गया था कि 400 मिलियन खर्च करेगा वर्ल्ड बैंक और 180 मिलियन खर्च करेगा Bill and Melinda Gates Foundation और 10 मिलियन यहाँ पर आएँगे यूनिसेफ की तरफ से। और भारत मतलब कह सकते हैं 9 से 14 वर्ष के उम्र की बालिकाओं के लिए, किशोरियों के लिए ह्यूमन पैपिलोमा वायरस वैक्सीन से जो सर्वाइकल कैंसर हो रहा है महिलाओं में, उसको रोकने के लिए free of cost vaccination Bharat में किया जाएगा। ये अभी इंटरिम बजट जो आया था, इंटरिम बजट इंटरिम बजट 2024-25 का, उसमें अनाउंस किया गया था ये वैक्सीनेशन का। 9 से 14 वर्ष के उम्र की किशोरियों बालिकाओं को फ्री ऑफ कॉस्ट वैक्सीनेट किया जाएगा भारत में। इसके बाद सौर ऊर्जा कांग्रेस ये हुई थी न्यू दिल्ली में, ईटी एनर्जी वर्ल्ड द्वारा आयोजित की गई थी सौर ऊर्जा कांग्रेस। विकसित भारत विकसित कश्मीर प्रोग्राम ये श्रीनगर जम्मू कश्मीर में हुआ था। कार्यक्रम के दौरान पीएम मोदी जी ने कृषि अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन देने के लिए 5000 करोड़ रुपए का कार्यक्रम समग्र कृषि विकास कार्यक्रम कश्मीर के लिए राष्ट्र को समर्पित किया था। इसके बाद आ जाएँगे इक्कीसवां बायो एशिया। बायो एशिया हमेशा हैदराबाद में होता है। एशिया का सबसे बड़ा जैव विज्ञान और स्वास्थ्य देखभाल सम्मेलन इसको बोलते हैं, यानी कि Asia Asia largest bio science and health care conference ये हुआ था, आ, हमेशा होता है आ, तेलंगाना हैदराबाद में। इस बार इसकी थीम थी data and AI redefining possibilities. First blue talks meeting, blue talks meeting पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन ये हुई थी। इस बैठक में फ्रांस के दूतावास और भारत में कोस्टारिका के दूतावास की सहभागीदारी हुई थी। तो फ्रांस का दूतावास इसमें शामिल हुआ और भारत में कोस्टारिका का दूतावास भी इसमें शामिल हुआ था। ये आप ध्यान रख सकते हैं।
रोगी सुरक्षा पर छठा वैश्विक मंत्री स्तरीय शिखर सम्मेलन 2024 ये हुआ था सेंटियागो, चिली में। चिली की कैपिटल सेंटियागो। तो हम लोग कह सकते हैं इसमें पहली बार मरीजों के लिए एक चार्टर जो है जारी किया गया है। डब्ल्यू एच ओ ने मरीजों के अधिकारों को रेखांकित करने वाला मरीज़ सुरक्षा अधिकार चार्टर लॉन्च किया है, यानी कि मरीजों के जो अधिकार हैं उसमें इनको बताया गया है। इस बार इसकी थीम क्या है? थीम है bringing and sustaining change in patient safety policies and practices. अब जल्दी से कमेंट करके बताइए कि वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे ये कब मनाया जाता है? क्या ये अप्रैल में मनाया जाता है? चलिए बताई देते हैं, अप्रैल में नहीं मनाया जाता, ये मनाया जाता है सत्रह सितंबर को। सत्रह सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे। पहला अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन, फर्स्ट इंटरनेशनल रेनबो कॉन्फ्रेंस, ये हुई थी नेपाल में। माइको पहचान नेपाल द्वारा मतलब जो कि एक एनजीओ काम करता है नेपाल में, उसके द्वारा बनाया गया था। इसका ऑब्जेक्टिव है कि नेपाल को प्रमोट करना है सेफ और रिस्पेक्टेबल डेस्टिनेशन किसके लिए? सेक्सुअल माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए। सेक्सुअल माइनॉरिटी कम्युनिटी किसकी बात कर रहे हैं? एल जी बी टी क्यू की। एल जी बी टी क्यू इत्यादि जो है, L G B T Q plus जिसको बोलते हैं, उस कम्युनिटी के लिए ये रेनबो कॉन्फ्रेंस मनाई गई थी नेपाल में। अभी नेपाल के बारे में न्यूज़ भी आई थी, एक दो मंथ पहले हमने आपको बताया था कि फर्स्ट साउथ एशियन कंट्री है जिसने सेम सेक्स मैरिज को रजिस्टर करने का और लीगलाइज करने का काम किया है। यहाँ पे शब्दों पर बहुत ध्यान देना है। यहाँ पे लिखा है first South Asian nation to register same sex marriage, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नेपाल। लेकिन अगर हम यहाँ पर लिख दें first South East Asian nation to register legalise same sex marriage, तो इसका आंसर नेपाल नहीं होगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? फिर थाईलैंड हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, Thailand. South East Asian nation की बात करें तो थाईलैंड, साउथ एशियन नेशन की बात करें तो नेपाल। इसके बाद सोलहवां वैश्विक भविष्य ऊर्जा सम्मेलन वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी कॉन्फ्रेंस, जिसके बारे में हमने नवंबर में बात की थी, इसकी डेट आ गई थी। ये 16 से 18 अप्रैल में ये हुआ था। कहाँ पे? अबू धाबी में हुआ था, यूएई अबू धाबी में हुआ था वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी कॉन्फ्रेंस। और जो फ्यूचर एनर्जी कंपनी है मसदर, इसने इसको होस्ट किया था, ऑर्गेनाइज किया था। मेला महोत्सव की बात कर लें तो अंतर्राष्ट्रीय थाई महोत्सव का आयोजन किया गया था कुशीनगर उत्तर प्रदेश में। और विविधता का अमृत महोत्सव ये मनाया गया था राष्ट्रपति भवन न्यू दिल्ली में। इसका उद्देश्य मतलब क्या था? उत्तर पूर्वी क्षेत्र की बहुविविध बहुविविध सांस्कृतिक विरासत को मनाना। उद्घाटन राष्ट्रपति महोदया ने किया था द्रौपदी मुर्मू जी ने, और अध्यक्षता हालाँकि की थी उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास मंत्री जी किशन रेड्डी ने। तो अध्यक्षता अलग है और उद्घाटन अलग है, दोनों चीजें अलग अलग हैं, ध्यान रखिएगा।
इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव, इंटरनेशनल गीता महोत्सव का आयोजन हुआ था श्रीलंका में। हालाँकि इसको आयोजित किया था कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड हरियाणा द्वारा, श्रीलंका में इसको आयोजित किया गया था। एग्रोटेक किसान मेला का आयोजन हुआ था झारखंड में, बिरसा एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी रांची झारखंड में एग्रोटेक किसान मेला का आयोजन हुआ था। इसके बाद नवरेह उत्सव, नवरेह उत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है, कश्मीरी नववर्ष के रूप में चैत्र माह के पहले दिन मनाया जाता है। पूसा कृषि विज्ञान मेला, इसका आयोजन हुआ था सिमडेगा जिला झारखंड में, सिमडेगा जिला झारखंड में। इसकी थीम थी agricultural entrepreneurship prosperous farmers. Global spirituality महोत्सव ये हुआ था कान्हा शांतिवनम हैदराबाद में। संस्कृति मंत्रालय और हार्टफुलनेस के बीच सहयोग से इसका आयोजन हुआ था। हैदराबाद में स्थित विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र कान्हा शांतिवनम में इसका आयोजन किया गया था। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट मेडिटेशन सेंटर यह हैदराबाद में है, ध्यान रखिएगा। इस बार इसकी थीम थी inner peace to world peace. और भगवान महावीर का 2550वां निर्वाण महोत्सव या अहिंसा महोत्सव मनाया गया था भारत मंडपम न्यू दिल्ली में। पीएम मोदी जी ने एक स्मारक सिक्का और एक डाक टिकट भी जारी किया था महावीर जयंती पर।